अलो है आज हम बात करेंगे चप्टर नंबर फोर के फोर्मुलास के बारे में इसके आगे के सेशन में मतलब इन आवर लास्ट सेशन में डिसकूस्ट अबाउट फोर मेजर आफ इस पर्शन उसमें से पहला था रेंज दूसरा था रागा देशन थीस बागा वार्ट डायल डेविएशन उसके बाद आज हम बात करने वाले हमारे फोर्थ और हमारे लास्क मैंजर आफ डिस्पर्शन के बारे में और वह है स्टांडर डेविएशन कुंसा है स्टांडर डेविएशन तो नहीं अनक्ति लास्क में अपना ब्रण बात करते हैं कितने अनक्ति लिक आफ रेवाइट करते हैं कि एक चीज़ याद रखना रिलेटिव मेंजर को हम को एफिशेंट का नाथ देते हैं कि यहां पर जो फॉर्मिला हम यूज करने वाले यहां पर को एफिशेंट से होगी इसको हम डिनोटेट किस चीज से करेंगे इसको डिनोटेट वाइए स्मॉल तो यहां पर डिलेटिव को माद प्याओ को ओप्रोसूशंट और फिलेटिव का प्या बहुत रहेंगे तो उसकी formula क्या बनेगी क्या तो कि उसकी formula बनेगी S जो हमने find out किया है वहां से यहां से एपसोलिक measure में से में divided by x bar, वो तो आको find out करना आता ही है एक चीज यह फर्ड फर्म्ला यह बनेगी और दूसरी formula है को क्या मेसर यह बनेगी जो हम बनेगी करने की formula coefficient of Standard Deviation सब जो दूसकी फर्मिला है जिसको हम कुको क्पाइबié कू Benjamin Efficient of variance. क्या को लें के उसको? Variation. standard deviation लिका जो square बनता है नो को variance बनता है यहां उसको variation रहना है जिए x divided by x bar 1 to 100 यह किस चीज़ की formula है क्यों को कि आपनो को बोला जाए find out the variations or variance coefficient of variation is equal to तो s divided by x bar into 100 एक कोन किसकी फ़र्मिलादी डिलेटिव मेजर गी चलो अब सबसे पहले हम बात करेंगे एपसलेट बैजर जो हमारा रियल में स्टांडर्ड एडियेशन है तो स्टांडर्ड एडियेशन को फाइड आउट करने के लिए सबसे पहले हम बात करेंगे अंग्रूप डेटा और इसको हम हमारे वर्ड में नाप देते हैं रोड़ डेटा ओके रोड़ डेटा काईगे एक इस तरीके से जो हमें ऑब्सेरेशन दिये जाते हैं तो उस ऑब्सेरेशन को क्या बोलते हैं अंग्रूप डेटा और रोड़ डेटा या देश चैप्र नमबर त्री के अंदर हमने इसी तरीके से फाइंड आउट करने के फॉर आउट संस किये दें ओके एक्स पार अंग्रूप डेटा के लिए स्टांड डेवेशन का एस इस इक्वाल टू अंडरूट में ओके सिग्मा इसकी दूसरी फॉर्मिला यह फॉर्मिला भी है उसकी और एक फॉर्मिला जा बनेगी अंडरूट में सिग्मा एक्स क्या बढ़ेगा सिग्मा एक्स स्क्वेर डिवेड़ बाई एंड माइनस यहां पे जो एक्स पार है हुगे फॉर्मिला है यह फॉर्मिला भेन सकते हैं यह फॉर्मिला यह लिक्न है तहलो इसको हम दी के हिसाफ से डिफ्रेंस ने देता ना तो उसको फाइंड आप करने की फॉर्मिला क्या है एसको अंडरूट में दिया जाएगा सिग्मा दी इडिवाइड और मायना सिग्माद इडिवाइड और और फ्रेकेट रिवाइड ना और माइनस सिग्मा दीवाइड बाइड है यहां पे सिग्मा दीवाइड और all स्क्वेयर है, अब आप सोजोगे सर यहां आपने D काउंसा लिया D के से मिलता है तो D की फ्रब्रा कहां यहां पर लखने देला हो x-a D के से मिलेगा आपकी जो x की कॉलम दियाती है मतलब यह जो सारे ऑप्जूर्वेशन हो गे उस में से अच्छित ए, यह मतलब एजो मेंसे किसी एक को एज्यूम करदो, और उन सब को, इन सब भी अबजरवेशन मेंसे उस एज्यूम किए हूए उस आपसल को माइनास करदो, तो आपको D मिल जाएगा। उसके बाद D का स्पेर करोगे, तो सिगमा डी स्पर मिल जाएगा। वो सम्द करते वक आपको इसली अंडर्स्टेंड होगा समझ में आएगा तो यह जी क्यों चीक वर मिला दी तो किसर अंग्रूप डेटा के लिए इसके लिए अंग्रूप डेटा के लिए ना हम बात करें के पॉर्डूप डेटा अग्रूप डेटा है जिसमें फ्रिक्मंसी भी दी जाती है और क्लास भी दिये जाती है और दोनों के लिए हमारी एक ही फॉर्मिला यूस की जाएगी उसके लिए हमारी एस सिग्मा बनेगी बहुत ज्यादा फर्क नहीं है यह जो सिपनी भी फॉर्मिला हमें उसकी दी वेस ही आएगी लेकिन इसके सिफ एक ही चीज़ इंडूट हो ले रहेगी और वो कौन सी चीज़ इंडूट होगी तो के फ्रिक्वंसी सिग्मा एफ प्रेकेट प्रेकेट के लिए यह पहनी फॉर्मिला अब उसकी दूसरी फॉर्मिला क्या है ग्रूप देटा के लिए तो हमने जो यूज किया है वही चीज़ को यहां पर यूज करना है सिग्मा एफ एक स्क्राइब एक स्क्राइब यह कौन सी फॉर्मिला थी अंग्रूप डेटा ग्रूप डेटा इन दोनों के जैसी लेकिन यहां पर आगे सिग्मा के साथ फ्रिक्वंसी लग जाएगी अब उसकी शॉर्टकट मेतट के बार में बात करते इसके बार में यहां पर हमने शॉर्टकट में क्या लिए था एकस माइनस के कि हमारे तो ओब्सेबेशन होते है बहती जादा बड़े रोते नहीं है तो लेकिन यहां पर शॉटकटट टू आएगी अगर आप d is equal to shift x minus a लेते हो और अगर आप d is equal to x minus a divided by c लेते हो तो दोनों की formula different बन जाएगी तो short of method की formula हम start देलेगे sigma fd square divided by n minus sigma fd divided by n all square देख्रों बहुत ही ज्यादा फर्क नहीं सिर्फ fd यूज किया है यहां पर यहां पर जब divided by c किया जाएगा उसकी formula क्या बनेगी तो प्रेशर sigma fd square divided by n minus sigma fd divided by n all square लेकिन bracket के बहार आप लोगोंने d find out करते हैं इस चीज का यूज किया है तो उसको हम यहां पर यूज किया जाएगा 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 इसा फिक्स नहीं कि क्लास होगा तभी यूज किया जाएगा और रिमेंग जो एक्स और एक्स की कौनती है यह formula यूज की जाएगी तो इतनी formula थी अगर आपको और ऐसा पूचा जाएगी relative measure की बात प्रेशलिए रहा okay absolute measure की बात थे तो उसको हमने दो पार्ट्स के डिवैट किया है रो डेटा that's called ungroup data और group data okay group data के अंदर यह formula थी frequency की यहाँ पे frequency id नहीं तो यह formula id अब हमारी last formula जो है वह बाकी है that's called combined standard deviation यह formula through already complicated है लेकिट आपको यह formula अच्छी तरी कैसे समझने के लिए इस concept पहले understood करना पड़ेगा combined standard deviation बोला है आप लोगों कोने combined mean की formula already पढ़ लिये तो सबसे पेले यहाँ पे दूसकी requirement रहेगी पहले find out को रो combined mean x bar c okay उसकी formula क्या थी को जैसर n1 x bar 1 plus n2 x bar 2 divided by n1 plus n2 थी यह formula हाँ यह था combined mean इसको क्या पो लेंगे है यह formula already chapter number 3 के अंदर आप लोग पढ़के आ रहे हो उसके बाद अगर हम बात करें combined standard deviation की तो उसको हम बोलेंगे combined standard deviation okay s c से उसको related किया जाएगा किसी दियाएट किया जाएगा sc पूरा का पूरा अंदर रेना है से कितना अंदर रेना है पूरा ना तो पूरे सब n 1 क्या लेना है n 1 consider करना है उसके बाद आप जो s1 square plus d1 square plus n2 या पे दा s2 square plus d2 square divided by n1 plus n2 चुर। क्या दिखाये ? फिर शेक बार इपिड़ करो एंदर रेना है n 1 s1 square plus d1 square plus bracket over plus n2 bracket s2 square plus d2 square divided by n1 plus n2 वारो है मारा वारो तो बिए थे जो प्सक्राइब है गुलुकर टो फिए पर यह थे लिवस्टाइब में लिए को यू ए तो फिक पता चले अंग्या है अंग्या यह थो So, N1 is equal to number of observation of group 1, N2 is equal to number of observation of group 2. S1, S1 is standard deviation of group 1, S2 is equal to standard deviation of group 1, S2 is equal to standard deviation of group 2. deviation of group 2. अब बात रही D1 और D2 की, D1 और D2 की special formula है, D1 बराबार, आप लोगोंने एक चीज़ find out की है, X-bar, यह देखो, X-bar 1 और X-bar 2, D1 का मतलब क्या होगा? तो आप लोगों का जो X-bar है, उसमें से आपका combine mean जो है, okay, average mean में से combine mean को minus करो, तो यहाँ कहेंगा, X-bar 1, minus X-bar C, और D2 की formula है की, X-bar 2, minus X-bar C, क्या है का? की X-bar 1, मतलब जो पहला ग्रूप था, कौन सा ग्रूप? पहला ग्रूप था, उस पहले ग्रूप में से आपने mean find out क्या, that's called X-bar 1, उसमें से आपका combine mean है, उसको क्या करो? minus कर दो, तो आपको क्या मल जाएगा? difference, default difference, difference 1, okay, now D2, मतलब second group के mean में से, आपका combine mean minus कर दोगे, तो आपको क्या मिल जाएगा? D2 मिल जाएगा, तो यह कौन से की formula थी? D1 और D2 की, और इन सभी formula को, इन सभी values को, आप इस formula के अंदर put down कर दोगे, और उसका calculation करो, तो आप लोगो को क्या मिल जाएगा? standard combine mean, इसको हम क्या बलेंगे? combine standard deviation, यह दा, मिल जाएगा, लेकिन इसको find out करने, CSD को find out करने से बेले, आप लोगों को find out करने पड़ेगा, combine mean, और यह mean find out करने की formula, और फिर से मिल एक पाई बता दी, और इसके बेसे हम बात करेंगे, combine standard deviation के बात की तो हमारे last session के बारे में बात की थी, range, mean deviation and quad elevation, और इस session में किस के बारे में बात की, तो करने बात की standard deviation, एक चीज़ याद रगना, standard deviation को find out करने के लिए आप जो भी formula यूज़ करते हो, वह formula आप लोगों को आपके data के हिसाब से, मतलब किस type का data है, real में 3 team types के data होते है, 3 types of data होते है, पहला होता है ungroup data, it is called as row data, then after other group data, there are two parts of group data, one जो होता है, वो frequency वाला होता है, x and f की value दी जाती है, और दूसरा जो होता है, वो frequency के साथ आप लोगों को class देता है, okay, 0 to 1, 0 to 5, 5 to 10, 10 to 20, okay, और दूसरे जो होते है, मतलब class वाली जो data होती है, उसमें से आपको x find out करना पड़ता है, और वो कैसे करते हैं, हमने chapter number 3 में बाद उरेडी की थी, we find out them as a mid value, okay, यहाँ पर यह जो है, वो group data नहीं है, सिर्फोर सिर्फ रो डेटा है, मैंने यहाँ पर example भी लिखा है, data का, उसके हिजाब से standard deviation find out करने की formula है, और यहाँ पर जो हमने बात किया, वो group data के अंदर है, group data के अंदर shortcut में तर है, sigma fb square divided by n, अगर आप सिर्फ d is equal to x minus a लेते हो, तो यहाँ पर आपकी formula ले into c हो जाएगा, उसके बात combined standard deviation की, और यहाँ पर जो formula है, coefficient of standard deviation, उसकी formula गया है की, standard deviation divided by combined, sorry, mean, standard deviation मतलब s, जो हमने absolute measure में find out किया, वही value consider करनी है as a l, standard deviation divided by average, average मतलब mean x-bar, और अगर आपको कोई ऐसा पूछें की, find out the coefficient of variation, उसकी formula किया है की, okay, s divided by x-bar into 100, इतनी formula है हमारे chapter number 4 के अंदर, जिसको में chapter 4 measure of dispersion के अंदर, distribute किया गया है,